गुरुवार की शाम करें ये उपाएं यदि आपकी कोई मनुकामना अधूरी है और आप उससे पूरा करना चाहते हैं तो गुरुवार की शाम को एक गुड की डली और साथ साबुत हल्दी की काट और एक रुपे के सिक्के को एक पीले कपड़े में बांध कर किसी अध्यात जगां फेक दें माना जाता है कि ऐसा करने से अधूरी मनुकामना जल्द ही पूरी होती है तो वहीं गुरुवार को केसर का किसी भी रूप में प्रयोग आपकी ग्रेधशा को शुब बनाने के लिए बहुत ही उत्तम माना जाता है इसके लिए आपको गुरुवार की रात को सोने से पहले दूद में केसर डालकर उसका प्रयोग करना है आप ये भी कर सकते हैं कि दूद और केसर की खीर बना कर पहले भगवान विश्णु को भोग लगाएं और फिर पूरे परिवार के साथ मिलकर खाएं ये उपाए आपके घर के लोगों के बीच में प्यार को बढ़ाता है और सुक सम्रिधी में वृध्धी करता है इसके लावा गुरुवार को सुर्यास के बाद पीपल के बेड के नीचे तिल के तेल का दिया जलाएं और उसमें एक रुपए का सिक्का डाल दें इसके बाद पीपल की ग्यारा बार परिख्रमा लगाते हुए इस मंत्र का जाप करें ओम नमो भगवत देवा सुदेवाय नमाहा मानिता है कि इस उपाय को करने से घर में संपन्ता आती है कुणली डिवी डेस्क से तानिया के रिपॉर्ट इसी तरह की और भी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन दबाएं अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर करें साथ ही अपनी राय कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताएं धन्यवाद